नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आपका स्वागत है GRAND LEAGUE GURU पे। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने जा रहे हैं वेस्ट इंडीज़ वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का जो टी ट्वेंटी मैच है, फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच है, उसके ऊपर ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। पहले थोड़ा सा स्टैट दिखाते हैं, उसके बाद जो है डिस्कशन सेक्शन में आएंगे। तो स्टैट थोड़ा सा देख लीजिए, उसके बाद हम लोग बाकी बातें करेंगे। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन कुछ इस टाइप का होना चाहिए। David Warner, Head, Marsh, Maxi, Stoinis, David, Wade, Hazlewood, Zampa, Behrendorff, Abbott. यहाँ पे ही आपको शॉर्ट लिस्टेड करके देते हैं। जैसे अगर यहाँ पे डेविड, वेड एंड बेहरेनडॉर्फ, ये मोस्ट प्रॉब्ली मैं ड्रॉप ही करूँगा और बाकी आठ प्लेयर में से एक को ड्रॉप करने का मन है। और वेस्ट इंडीज़ का जो है Mayers, King, Hope first down पे, Pooran second down, Powell, Rutherford, then आपके पास है Russell, Holder, Shepherd, Joseph, Akeal. तो ये है। देन जो लोग Telegram चैनल के साथ जुड़ना चाहते हो उनको बता दे, यहाँ पे बहुत सारे आपको फेक चैनल मिल जाएगा, बट GRAND LEAGUE GURU अगर सर्च करोगे तो आपको एक चैनल मिलेगा जहाँ पे नो प्राइम लिखा हुआ है, एंड जहाँ पे नो प्राइम लिखा हुआ है वही ओरिजिनल है। एंड नो प्राइम लिखने के बाद वहाँ पे हम लोग कोई प्राइम नहीं देते हैं। तो ये एकमात्र रास्ता था, तो मैंने नो प्राइम लिख दिया। इसके बाद अगर लोग नहीं समझेंगे तो वो लोगों की गलती है, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन नहीं तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन से जो है वो वहाँ से भी आप जो है जुड़ सकते हो। देन यहाँ पे जो है आपको इस पर्टिकुलर ग्राउंड की बात करें, देखो यहाँ पे जो है आ, ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैच खेला है और तीनों ही जीता है। यहाँ पे होम साइड, टूरिंग साइड वो भूल जाओ। <laughs> देन यहाँ पे जो है बाकी अगर देखोगे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है 153, बट ये 160 के आसपास आप मान के चलो। बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है, चेजिंग उस हिसाब से बायस्ड नहीं है। जैसे छः मैच जो है बैटिंग फर्स्ट और पाँच मैच बैटिंग सेकंड जीती हुई है, तो बहुत ज़्यादा चेजिंग बायस्ड नहीं है। एंड यहाँ पे आप मान के चलो अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी और ज़्यादा से ज़्यादा 180, 190 रन, 180 बनेगा, उससे ऊपर नहीं बनेगा। वेस्ट इंडीज़ अगर पहले बैटिंग करेगी तो वेस्ट इंडीज़ का टॉप ऑर्डर जो है थोड़ा सा आ, बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा नहीं लग रहा है देखने के बाद। लेकिन अगर बाई चांस ली उनका टॉप ऑर्डर चल गया फिर भी 160 के आसपास होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर पूरा पाटा पिच हो गया रातों रात तो अलग बात है। देन अब अगर आप, आप जो है स्टैट की बात करते हो तो यहाँ पे शॉर्ट नहीं खेलेंगे एंड यहाँ पे जो है एलिस, ये दोनों अनअवेलेबल है। बाकी हेड ने यहाँ पे ज़्यादा खेला नहीं, मतलब जो मैचेस खेले हैं बैटिंग से बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है। मार्ट्स ऑलराउंडर वैल्यू है, मोस्ट प्रोबेबली बॉलिंग करेंगे। एंड बैटिंग सेकंड ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, बैटिंग फर्स्ट भी ठीक ठाक अच्छा खासा ऑप्शन है। देन आपके पास है मैक्सी, अगेन आपको ऑलराउंडर वैल्यू देते हुए दिखेंगे, बट कितना बॉलिंग करेंगे थोड़ा सा डाउट लग रहा है। स्टोइनिस मोस्ट प्रॉब्ली बॉलिंग करेंगे, आजकल तो कहीं पे भी भाई साहब बॉलिंग कर रहे हैं तो अच्छी बात है। बैटिंग फर्स्ट तो सब लोग आ जाएंगे। डेविड नहीं लेना है, वेड मैं नहीं लूँगा, वेड बहुत नीचे करेंगे, डोमेस्टिक तो है नहीं कि ऊपर आके बैटिंग करेंगे। देन आपके पास है जो है जैम्पा भाई साहब जो है इस ग्राउंड पे अभी तक बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे, मान के चलो एक विकेट मिलेगा। ब्रेंड्रॉफ अगेन बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल इस ग्राउंड पे नहीं है, वेस्ट इंडीज़ के साथ बहुत ज़्यादा नहीं खेला है, हमेशा बॉलिंग सेकंड किया है, बॉलिंग फर्स्ट अभी तक इनको इस वेन्यू पे नहीं खेला है। तो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एक विकेट निकाल ले। सीन अबोट जो है अगेन वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ नहीं खेले हैं, बट भाई साहब ने अभी अभी रन करके भी आ रहे हैं, अच्छा खासा ऑप्शन है, ऑलराउंडर वैल्यू है जो कि मतलब बॉलिंग ऑलराउंडर है। वार्नर बैटिंग फर्स्ट बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, बैटिंग सेकंड भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा नहीं खेला, अभी हाल ही में I L T twenty में थोड़ा सा रन किए हैं लास्ट मैच में मोस्ट प्रॉब्ली। वेस्ट इंडीज़ का अगर रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पे मेयर्स एक मैच थर्टी नाइन, सेकेंड इनिंग में छः रन, वही इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा खास नहीं है। किंग इस ग्राउंड पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक सिक्सटी टू है। होप, कोई होप नहीं है टी ट्वेंटी में, लेकिन फिर भी अगर आपका दिल बोल रहा है कि होप होप जगाने वाले हैं तो आप ले लीजिएगा। पूरन अभी तक ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इनका बल्ला नहीं चला, आ, लेकिन आपके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, वही प्रॉब्लम है। लेकिन रिस्क टेकर्स ऑब्वियसली रिस्क ले सकते हो इनके ऊपर ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में मत लेना है, इस ग्राउंड पे भी खास रिकॉर्ड नहीं है। पावेल आ, ये कब बॉलिंग करेंगे कब नहीं किसी को नहीं पता, बट हाँ अभी डाउन द ऑर्डर आके थोड़ा बहुत रन करके जा रहे हैं, वो एक है। रदरफोर्ड बहुत नीचे आ रहे हैं। रसेल ऑलराउंडर वैल्यू, होल्डर जो है अभी तक बहुत खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट एक ऑटोमेटिक पिक बन जाते हैं। शेफर्ड मैं प्रेफर करूंगा बैटिंग फर्स्ट पे बॉलिंग फर्स्ट दोनों जगह पे, ये मोस्ट प्रॉब्ली मेरा रिस्की पिक होंगे क्योंकि ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं आजकल, और बॉलिंग से बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड एक आधा विकेट निकाल सकते हैं। जोसेफ जोसेफ जो है इस ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट तीन विकेट निकाले हैं एंड बॉलिंग सेकंड में भी विकेट निकाले हैं, इस ग्राउंड पे भी दोनों बार विकेट निकाले हैं। सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम है, मैं लेना चाहूँगा दोनों टाइम पे, bowling first bowling second. Akeal Australia के अगेंस्ट तीन मैच में सिर्फ एक विकेट और इस ग्राउंड पे चार मैच में पाँच विकेट ठीक ही है। मोटी जिन्होंने ज़्यादा खेला नहीं है, मोटे या मोटी <laughs> जो भी है। चेज अभी तक मतलब ऑलराउंड अगेन ऑलराउंडर वैल्यू है, बट ऑस्ट्रेलियन बॉलिंग कंडीशन में कितना ज़्यादा बैटिंग से कंट्रीब्यूट करेंगे नो आइडिया, इवन बॉलिंग भी थोड़ा सा डाउटफुल है कितना विकेट लेंगे, लेकिन फिर भी अगर ऑलराउंडर का वैल्यू देख रहे हो तो अलग बात है। चार्ल्स बहुत खास रिकॉर्ड नहीं है, इस वेन्यू पे दो मैच में सिक्सटी नाइन, टीम के अगेंस्ट भी बहुत खास रिकॉर्ड नहीं है, तो स्टैट के बेस पे आप वेस्ट इंडीज़ प्लेयर को नहीं ले सकते। देखो अब जाके यहाँ पे जो है इनका मैचअप देख लेते हैं। रसेल स्टोइनिस एक बार, एलिस नहीं खेलेंगे। जैम्पा ने दो बार किंग को और दो बार पुरान को आउट किया है। देन यहाँ पे बेरेनडॉर्फ जो है एक बार रसेल, हैजलवुड एक बार किंग, एक बार पुरान और एक बार रसेल। अगेन बॉलिंग फर्स्ट करते हुए अच्छे खासा पिक होंगे। अबोट का एक बार जो है रसेल, तो रसेल सबके अगेंस्ट आउट हो चुके हैं ऑलमोस्ट। देन यहाँ पे इस टीम का अगर देखोगे, ऑस्ट्रेलिया का अगर देखोगे, रसल ने एक बार मार्स, चार बार स्टोइनिस को, होल्डर ने एक बार मैक्सी, शेफर्ड ने खेल नहीं नहीं जोसेफ ने इस बॉलिंग लाइनअप के अगेंस्ट, बैटिंग लाइनअप के अगेंस्ट नहीं खेला। अच्छा, यहाँ पे डेविड वार्नर का नहीं दिया हुआ है, वो मैं मोस्ट कोशिश करूँगा कि चैनल पे दे देने के लिए। अखिल यहाँ पे एक बार स्टोइनिस, एक बार मर्स और थॉमस, एक भी विकेट नहीं। अब जाके एक कॉम्बिनेशन दिखा देते हैं, उसके बाद हम लोग बाकी बातें करेंगे। देखो डेविड वार्नर ओपन करेंगे एंड ठीक ठाक है, अच्छा खासा ऑप्शन है। तो इनका जो करियर का ट्वाइलाइट चल रहा है, अब एक एक करके ये टूर्नामेंट खेलेंगे और वहाँ से रिटायरमेंट ले लेंगे। देन यहाँ पे जो है I mean wicket keeping section से आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप पुरान को लेके चल रहे हो। रिस्क टेकर्स अगर आपको लग रहा है कि होप आपको थोड़ा सा होप दे सकते हैं तो उनको ट्राई कर सकते हो। बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग या मेगा लीग पिक है, क्योंकि अगर पूरा आ, मतलब ऐसे ही जो इनका रिकॉर्ड है उस हिसाब से खेलते हैं तो एंड होप आगे अगर थर्टी रन मार देते हैं तो बहुत बढ़िया होगा। तो वो एक अच्छा खासा स्ट्रैटेजिकल पिक है। देन आपके पास है ट्रेविस हेड, रिसेंट टाइम्स में बहुत बढ़िया खेल रहे हैं, बॉलिंग भी कर लेते हैं। मार्स अगेन मतलब पंद्रह बॉल अगर खेल लेंगे तो तीस पैंतीस बना देंगे। मैक्सी जानते ही हो, Russell, Stoinis, Seifert, then Hazlewood, Joseph, Abbott. मैं ज़्यादातर फास्ट बॉलर्स के ऊपर ही भरोसा कर रहा हूँ। एक स्पिनर यहाँ पे है मैक्सी, ट्रेविस हेड थोड़ा सा बॉलिंग कर लेते हैं, बाकी आप अगर देखोगे ज़्यादातर फास्ट बॉलर्स ही है। बाकी जो कि मुझे जो लग रहा, अच्छा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बता है, लोग मैक्सी के साथ जा रहे हैं, मैं मोस्ट प्रॉब्ली मैक्सी के साथ नहीं जाऊंगा। स्मॉल लीग में आप मैक्सी को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं कहूँगा कि थोड़ा सा अगर रिस्क लो तो बेटर हो सकता है। देखिए जैसा रसल बॉलिंग फर्स्ट या बैटिंग फर्स्ट दोनों कंडीशन में हमेशा अच्छे ऑप्शन होते हैं। मैं मार्स को कैप्टन बनाना चाहता हूँ इस मैच में, मुझे फर्स्ट डाउन बैट्समैन के ऊपर बहुत भरोसा है, थोड़ा सा अगर बॉलिंग कर दे तो अलग ही बात है। तो ग्लेन मैक्सवेल, मार्स, रसल तीन। देन आपके पास बॉलिंग फर्स्ट करते हुए हैजलवुड, एक वेस्ट इंडियन इंडियन बॉलर अगर आप चुनने को बोलोगे तो वो है Joseph, specially bowling first, Joseph bowling first, Hazlewood bowling first, Marsh, ये तीन डिफरेंशियल पिक है। उसके बाद आप सेफ पिक के साथ जा सकते हो, ग्लेन मैक्सी या रसेल, बाकी आपको जो भी पसंद है आप उसके साथ जा सकते हो। लेकिन जो डिफरेंशियल पिक होगा इस मैच का वो मैं आपको बता दूं, इन चारों में से मतलब कोई <laughs> एक ही डिफरेंशियल, एक ही जो है ड्रीम टीम का हिस्सा होंगे। आप कौन होंगे कहाँ नहीं जा सकता, क्योंकि मुझे संभव लगता है कि वेस्ट इंडीज़ का ये जो प्रेजेंट बैटिंग लाइनअप है और इस बॉलिंग लाइनअप के अगेंस्ट जो है थोड़ा सा मेरे को डाउटफुल लग रहा है। लेकिन आप चाहो तो मेयर्स को ट्राई कर सकते हो, ट्राइबल ऑप्शन है, ओपन करेंगे, थोड़ा सा अगर टिक गए तो अच्छा खासा रन बना सकते हैं। देन अगर फर्स्ट जो है ओवर में आउट नहीं हो गए मैक्सी के बॉल पे। देन यहाँ पे आपके पास जो है ब्रेंडन किंग जो है इस ग्राउंड पे जो रन बना चुके हैं, जॉनसन चार्ल्स, कभी ना कभी ये आपको मतलब ये जितना आपको grand league जितवाता है उससे ज़्यादा grand league हरवाता है। बट अगेन होप के बारे में मैंने कहा, अगर आपको लग रहा है कि पूरन का जो फॉर्म मतलब जो रिकॉर्ड है वो बरकरार रखता है, उस कंडीशन में होप शायद थोड़ा सा बेटर ऑप्शन है। इन चारों में से किसी एक को डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। बाकी ये दस प्लेयर और ये ग्यारह प्लेयर, ये चार पंद्रह प्लेयर, इनमें से कोई एक, but frankly speaking I am not sure कि इनमें से कौन चलेगा, क्योंकि इनमें से अगर मेरे को पूछोगे तो मेरा जो चॉइस है वो है मेयर्स। लेकिन अगर फर्स्ट ओवर पे आउट हो गए, ज़ीरो पे आउट हो गए तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन अगर फर्स्ट ओवर टिक गए तो तीस पैंतीस बना सकते हैं, वो एक है, कभी कभी बॉलिंग कर लेते हैं, तो ये है वही। <clears throat> बाकी जो कि थोड़ा सा अलग करने की कोशिश करते हैं उन लोगों को बता दें, ऑस्ट्रेलिया के इस ग्राउंड पे ऑस्ट्रेलिया फेवरेट है। ऑस्ट्रेलिया का जो टीम देख रहे हो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। वेस्ट इंडीज़ वैसे टी ट्वेंटी में अच्छी टीम है, बट वेस्ट इंडीज़ का ये जो टॉप तीन प्लेयर है बैटिंग सेक्शन से, इनके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं कर पा रहा हूँ। इनके ऊपर जिस बैट्समैन को आप भरोसा कर पा रहे हो कि ये सत्तर अस्सी मार जाएंगे, उनको आप डायरेक्टली कैप्टन बना दो, तो वो एक बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक होगा, क्योंकि सत्तर अस्सी मार जाएंगे तो सौ पॉइंट के आसपास होगा, तो वो एक मतलब डिफरेंशियल कैप्टन भी है, अगर लग गया तो बहुत बढ़िया होगा मेगा लीग में। बट मेरा जो मानना है इस मैच में आप बैटिंग सेक्शन से ही रिस्क ले सकते हो, वेस्ट इंडियन बैट्समैन के ऊपर ही रिस्क ले सकते हो। एंड जिन लोगों को लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया इस ग्राउंड पे हारेगी, वो अगर वेस्ट इंडीज़ के फेवर में कॉम्बिनेशन बना रहे हो, परफेक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन लगा रहे हो, और अगर वो टीम लग जाती है तो आपका जो रैंक है बहुत ज़्यादा ऊपर आएगा, क्योंकि 95% लोग जो है स्टैट के बेस पे जो लोग जाते हैं या टीम के नाम के बेस पे जो लोग जाते हैं वो सब लोग ऑस्ट्रेलिया को फेवरेट करेंगे। बट टी ट्वेंटी मैच है, जैसे लोग कहते हैं कि टी ट्वेंटी मैच में कोई भी फेवरेट नहीं है, एक अच्छा अच्छी इनिंग जो है वो पूरा मैच का जो है रुख बदल सकता है, वो आप लोग याद रखिएगा। वैसे ये इस ग्राउंड में बहुत ज़्यादा रन नहीं बनते हैं, वो एक फेवरेबल चीज़ है जो वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स के लिए है। वेस्ट इंडीज़ ने शायद यहाँ पे तीन या चार मैच अभी तक खेली हुई है और वहाँ पे एक बार जीती हुई है। या अगर दूसरा कोई ग्राउंड होता तो शायद मैं वेस्ट इंडीज़ के ऊपर थोड़ा सा रिस्क ले लेता, बट इस ग्राउंड पे मैं मोस्ट प्रॉब्ली ऑस्ट्रेलिया को फेवर करके कॉम्बिनेशन बनाने जा रहा हूँ। एंड I guess कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ कल कौन सी टीम जीतने वाली है। And thank you, keep supporting, keep suggesting, love you all. एक भाई ने कहा कि इस लाइन को जो है वो कर देने के लिए ताकि कोई चुरा ना ले, तो कोशिश जारी है, जारी है ट्रेडमार्क ट्रेडमार्क लेने के लिए कोशिश जारी है, देखते हैं। तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting, love you all.